जैसे कि आप सब देख रहे हैं माननी प्रधानमंत्री जी वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये हमारे साथ जुड़ गए हैं देश के दूरदर्शी एवं यशस्वी प्रधानमंत्री जी का हारदिक वंदन है अभिनंदन है आपको जी ट्वेंटी नए संसर्भवन इवं नारी शक्ती वंदन अधिनियम के लिए हारदिक आभार आज माननी प्रधानमंत्री जी द्वारा ग्यारा राज्यों में संचालित होने वाली नौ वंदे भारत एक्स्प्रेस ट्रेनों की सौगार दी जा रही है वंदे भारत एक्स्प्रेस के शुभारम की अफसर पर विभिनर राज्यों से विडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से जुड़े आधरिये महमहिम राजपाल, माननीय मुख्य मंत्री गण, अन्य अथिति गण और आप सभी देश्वासियों का हार्डिक स्वागत है और अब आज के शुभावसर पर मैं माननीय केंद्रिये रेल संचार और एरेक्टॉनिक सेवं सूचना प्रोध्योगे की मंत्री श्री अश्वनी वैशनव जी को उनके स्वागत उद्बोधन के लिए आमंध्रित करती हूँ, माननीय रेल मंत्री जी नमश्कार, G20 के सफल आयोजन से भारत को विश्व बंदू के रूप में स्थापित करने और नारी शक्ती वंदन अधिनेयम से बहनों माताओं को 33 प्रतिशत अरक्षन देने वाले हमारे तपस्वी प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोधी जी आज आपका इस वंदे भारत कारिकरम में हार्दिक स्वागत है अभिनंदन है। देश के नौ राज्यों में उपस्तेत माननीय राज्यपाल, मुख्यमंत्री जी, मंत्रीगर्ण, सांसदगर्ण, एवं बड़ी संक्या में उपस्तेत नागरिकों का स्वागत अभिनंदन है पिछले नौ वर्षों में प्रदान मंत्री शी नरेंदर मोदी जी ने रेलवे सिस्टम में अभूत पूर्व ट्रांसफॉरमेशन किया है। याद कीजिए दस वर्ष पहले इस्टेशनों की क्या हालत होती थी। आज इस्टेशन साफ सुत्रे है, नई-नई, सुईदा है, देफ्ट, एसकेलेटर, फोट ओवर ब्रेज, इत्यादी तेजी से इंस्टॉल किये जा रहे हैं। देश बर में स्टेशनों की पुरानी विवस्था को बदल कर आज की और भविश्य की जरूरतों की अनुसार नव निर्मान किया जा रहा है। अमरित भारत स्टेशन की कु देश को डीजल के भार से मुक्ति दिलाने के लिए प्रदान मंत्री जी ने 2014 से रेलवे इलेक्रिफिकेशन पर बहुत जोर दिया। जहां 2014 से पहले 40 वर्षों में करीब 20,000 किलोमेटर इलेक्रिफिकेशन हुआ था। वहीं पिछले 9 वर्षों में 37,000 किलोमेटर प्रदानमंत्री जी ने किया है ये एक बहुत उपियोगी और बहुत बड़ा आर्थिक प्रगती का एक नया मॉडल है जैसे जैसे रेलवे अधिक यात्री और समान ट्रांस्पोर्ट करेगी वैसे वैसे भारत की डीजल और पेट्रोल पे निरभरता कम होगी ये प्रदानमंत प्रदानमंत्री जी ने करीब करीब पूरी रेलवे को इलेक्रिफिकेशन याने बिजली पे पूरी तरह से शिफ्ट कर लिया है तो यात्री और सामान की ट्रांस्पोर्टेशन में डीजल का उप्योग ना होके बिजली का उप्योग होगा आप सब जानते हैं प्रदानमंत ट्रेंज से जिस तरह से मिडल ख्लासिस को सुविदा मिलेगी यात्रियों को सुविदा मिलेगी और रेलवे की केपैसिटी को बढ़ाने से जिस तरह से सामाल और यात्री जादा से जादा रेलवे की तरफ शिफ्ट होंगे इस संकल्प के साथ प्रदानमंत्री जी रेलवे को धन्यवाद मानेनीय रेल मंत्री जी और अब देश में पहली बार एक साथ नौब यंडे भारत एक्स्प्रेस ट्रेनों का शुभारम, मानेनीय प्रदान मंत्री जी कैं द्वारा होने जा रहा है, इस शुभवसद पर आईये देखते हैं आत्म निर्भारद भारत के विजिन क को साकार करने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस पर बनाई गई एक लगो फिल्म आज हम बात करेंगे आजाद भारत से आत्म निर्भर बनते नए भारत की धुआ उड़ाती छुक छुक करती ट्रेनों से लेकर आधुनिक भारत की तेज फर्राता भरती वंदे भारत एक्सप्रेस तक की महज 9 से 10 साल पहले तक क्या किसी ने सोचा था कि कभी भारत में वर्ल्ड ख्लास स्टेशन होंगे क्या कभी भारत में भी विदेशों की तरह सपनों की रेल होगी नहीं न लेकिन प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी ने ये सपना देखा और बदल डाली भारतिय रेल की तस्वीर और तक्धीर और इसी कड़ी में देश की पहली स्वदेशी सेमी हाइस्पीड ट्रेन की शुरुवात की बंदे भारत 15 फरवरी 2019 को देश में पहली बंदे भारत ट्रेन दिल्ली से वारानसी के बीच चलाई गई और देखते ही देखते देश के हर कोने को बंदे भारत ट्रेन जोड रही है कि वंदे भारत की आत्रा कि और ले जाए कि आज वंदे भारत ट्रेन विश्व में आत्मनिर्भर भारत की पहचान है हिर ऑज एक साथ 15 आग अई का शुभा रंभ का एतिहासिक अबसर आया है यह वंदे भारत ट्रेने अम्रित काल में नए भारत के नए जोश, नए उत्साह और नए उमंग की प्रतीक हैं। इन नौ बंदे भारत ट्रेनों में पहले की तुल्ला में अधिक आरामदायक सीटें, बेहतर एस्थेटिक्स, बेहतर लाइटिंग, सीट के नीचे चारजिंग पॉइंट का बेहतर प्लेस्मेंट, साथ ही कई अन्य सुविधाओं को भी अपग्रेड किया गया है। ये बंदे भारत ट्रेने और बेहतर सुविधाओं के साथ यात्रियों को तेज, सुगम और अधिक आरामदायक यात्रा का अनुभव कराएंगी। 11 राज्यों में परियतन एवं आर्थिक समाजिक गतिविधियों को बढ़ावा मिलेगा। युवाओं के लिए रोजगार के नए अवसरों का स्रिजन होगा। इन ट्रेनों से देशवासियों के लिए अपनी संस्कृति, विरासत और धार्मिक स्थलों के बारे में जानने वहां तक पहुचने में आसानी होगी। बंदे भारत ट्रेने जन सामानने के बीच अत्यधिक लोकप्रिये हैं। और अब तक एक करोड से अधिक यात्री इन अत्याधुनिक ट्रेनों में सफर कर चुके हैं। अम्रित काल में बंदे भारत ट्रेने एक सो चालीस करोड देशवासियों के सपनों का नया भारत करने में एहम योगदान दे रही है। जय हैं। और अब मैं परमादर्निये प्रधान मंत्री जी से विनम्र निवेदन करती हूँ कि इस सेथेहासिक अवसर पर अपने प्रेर्णादाई उत्वोधन से हम सभी का मार्क दर्शन करें। माननिये प्रधान मंत्री जी। नमस्कार इस कारकम में उपस्तित विभिन राज्यों के राजपाल स्री अलग-अलग राज्यों में मोजूद मुख्यमंत्री साथी, केंद्रिय मंत्री मंदल के मेरे सदस्य, राज्यों के मंत्री, सांसवत्गान, विधायगान, अन्य जन प्रतिनी धी, और मेरे परिवार जनों। देश में आधुनिक कनेक्टिविटी के विस्तार का ये अभूत्पुर्व आउसर है। इंफ्रास्ट्रक्चर विकास की स्पीड और स्केल एक सो चालीस करोड भारतियों की आकांशाओं से बिलकुल मैच कर रही है। और यही तो आज का भारत चाहता है। यही तो नए भारत के युवाओं, उद्यम्यों, महिलाओं, प्रोफेशनल्स, कारोबारियों, नवकरी पेशा से जुड़े लोगों की एस्पिरेशन्स है। आज एक साथ नव वंदे भारत ट्रेन की शुर्वात होना भी इसी का उदारम है। आज एक साथ राजस्थान, गुजरात, बिहार, जारखन, पस्चिम मंगाल, उडिशा, तमिलनाडू, आंदरपदेश, तेलंगरा, करनाटरका और किरला के लोगों को बंदे भारत एक्सप्रेस की सुविधा मिली है। आज जिन ट्रेनों को शुरू किया गया है, वे पहले की तुलना में ज्यादा आधुनिक और आराम दायक है। ये बंदे भारत ट्रेने नए भारत के नए जोश, नए उत्सा और नई उमंग का प्रतीक है। मुझे इस बात की भी खुशी है कि बंदे भारत का क्रेश लगातार बढ़ रहा है। इससे अब तक एक करोड ग्यारा लाग से ज़्यादा यात्री सफर कर चुके हैं। और ये संख्या दिनों दिन बढ़ती जा रही है। साथियों, देश के अलग-अलग राज्यों और केंद्र सासित प्रदेश के लोगों को अब तक पचीस बंदे भारत ट्रेनों की सुविदा मिल रही है। अब इसमें नव और बंदे भारत एक्स्प्रस जूड जाएगी। वो दिन दूर नहीं जब बंदे भारत देश के हर हिस्से को कनेक करेगी। मुझे खुशी है कि बंदे भारत एक्स्प्रेश अपने उद्देश को बहुत खुबी पूरा कर रही है। ये ट्रेन उन लोगों के लिए बहुत महत्वपूर हो गई हैं जो सफर का समय कम से कम रखना चाहते हैं। ये ट्रेन उन लोगों की बहुत बड़ी जरुरत बन गई हैं। जो दूसरे शहर में कुछ गंटों का काम खत्म करके उसी दोन उसी दीन लोट आना चाहते हैं। बंदे भारत ट्रेनों ने परियतन और आर्थिक गतिविध्यों में भी तेजी ला दी हैं। जिन जगों तक बंदे भारत एक्सप्रेस की सुविधा पहुँच रही हैं। वहां परियतकों की संख्या बढ़ रही है। परियतकों की संख्या बढ़ने का मतलब है वहां कारोबारियों, दुकानदारों की आयमें भी बढ़ोत्री हो रही है। इससे वहां रोजगार के नए आउसर भी तैयार हो रहे हैं। मेरे परिवार जनों, भारत में आज जो उत्सा और आत्म विश्वास का वातावन बना है, वैसा पिछले कई दसकों में नहीं बना था। आज हर भारत वासी अपने नए भारत की उपलद्यों से गवरवानमित है। चंद्रयान तीन की सफलता ने सामान्य मानवी की उमीदों को आसमान पर पहुँचा दिया है। आदिक्त्यों L1 की लॉंचिंग ने होसला दिया है कि अगर इरादा मजबूत हो तो कठीन से कठीन लक्ष को भी हासिल किया जा सकता है। G20 समीट की कामियावी ने ये विश्वास दिया है कि भारत के पास डेमोक्रेसी, डेमोग्राफी और डाइवर्सिटी की कितनी अदभूत ताकत है। आज भारत के कुटनीतिक कौशल की दुनिया भर में चर्चा हो रही है। हम अमारे विमेन लेट डेवलोप्मेंट के वीजन को दुनिया ने सरहा है। अपने इस वीजन पर आगे बढ़ते हुए सरकार ने संसद में नारी शक्ती बंदन अधिनियम पेश किया था। नारी शक्ती बंदन अधिनियम के आने के बाद हर सेक्टर में महिलाओं के योगदान और उनकी बढ़ती भुमिका की चर्चा हो रही है। आज कई रेल्वे स्टेशनों का संचालन भी पूरी तरह से महिला कर्मचारियों द्वारा किया जा रहा है। मैं ऐसे प्रयासों के लिए रेल्वे की सरहना करता हूँ। देश की सभी महिलाओं को नारी शक्ती मंदन अधिनियम के लिए फिर से बढ़ाई देता हूँ। साथियों आत्म विश्वात से भरे इस माहोल के बीच अम्रित काल का भारत अपनी वर्तमान और भविश्य की जरुदों पर एक साथ काम कर रहा है। इंफ्रास्ट्रक्चर की प्लानिंग से लेकर एजिकूशन तक में हर स्टेक होल्डर में तालमेल रहे। इसके लिए पी-एम गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लान बनाया गया है। देश में टांस्पोर्टेशन का खर्च कम हो, हमारे एक्सपोर्ट्स की लागत कम से कम हो, इसके लिए नई लोजिस्टिक पॉलिसी लागू की गई है। देश में टांस्पोर्ट का एक माध्यम दूसरे को सपोर्ट करें, इसके लिए मल्टी मोडल कनेक्टिविटी पर जोर दिया जा रहा है। इन सारे प्रयासों का बड़ा लक्ष यही है कि भारत के नागरिक के लिए इज और ट्रावेल बढ़े, उसका किम्ती समय बचे। यह बंदे भारत ट्रेने इसी भावना का एक प्रतिविम्ब है। साथियों, भारतिय रेलवे देश के गरीब और मिडल क्लास की सबसे भरोसे मन्त सहयात्री है। हमारे हाँ एक दिन में जितने लोग ट्रेन में सफर करते हैं, उतनी तो कई देशों की आबादी भी नहीं है। यह दुर्भाग्य रहा कि पहले भारतिय रेलवे को आधुनिक बनाने पर उतना ज्यान दिया ही नहीं गया। लेकिन अब हमारी सरकार भारतिय रेलवे के काया कल्प में जुटी है। सरकार ने रेल बजेट में अभुत्पुर्व बढ़ोत्री की है। 2014 में रेलवे का जुतना बजेट था इस साल उससे आठ गुना ज्यादा बजेट दिया गया है। रेल लाइनों का दहुरी करन हो, बिजली करन हो, नई ट्रेनों को चलंगना हो, नए रूट्स का निर्मान हो, इन सभी पर तेजी से काम हो रहा है। साथियों, भारतिय रेल में यात्रियों के लिए अगर ट्रेन चलता फिरता घर होती है, तो हमारे रेलवे स्टेशन भी उनके अस्थाई घर जैसे ही होते हैं। आप और हम जानते हैं कि हमारे यहां हजारों रेलवे स्टेशन ऐसे हैं जो गुलामी के कालके हैं, जिन में आजाजी के 75 साल बाद भी बहुत बडलाव नहीं आया था। विक्सित होते भारत को अब अपने रेलवे स्टेशनों को भी आधुनिक बनाना ही होगा। इसी सोच के साथ पहली बार भारत में रेलवे स्टेशनों के विकास और आधुनी करण का भ्यान शुरू किया गया है। आज देश में रेल यात्रियों की सुविधा के लिए रिकॉर्ड संख्या में फूट ओवर बीच, लीप्स और एस्केलेटर्स का निर्माण हो रहा है। कुछ दिनों पहले ही देश के 500 से जादा बड़े स्टेशनों के री डेवलप्मेंट का काम सुरू किया गया है। अम्रित काल में बने ये नए स्टेशन अम्रित भारत स्टेशन कहलाए जाएंगे। ये स्टेशन आने वाले दिनों में नए भारत की पहचान बनेंगी। मेरे परिवार जनों रेल्वे स्टेशन कोई भी हो उसका एक स्थापना दिवस जरूर होता है। मुझे इस बात की खुशी है कि अब रेल्वे ने रेल्वे स्टेशनों का जन्मोत्षव यानि स्थापना दिवस मनाना शुरू किया है। हाली में तमिल नावी के कोईम टूर, मुंबई के छत्रपती सिवाजी टर्मिनस, पूने समेत कई स्टेशनों के स्थापना दिवस को सेलिब्रेट किया गया। कोईम टूर के रेल्वे स्टेशन ने तो यात्रियों की सेवा के 150 वर्थ पूरे किये हैं। ऐसी उपलब्दियों पर वहां के लोगों को गर्गब होना बहुत स्वाबाविक है। अब रेल्वे स्टेशनों का जन्मदिवस मनाने की इस परंपरा का और विस्तार किया जाएगा। इससे जादा से जादा लोगों को जोड़ा जाएगा। मेरे परिवार जनों, अमरित काल में देश ने एक भारत, स्रेष्ट भारत इस वीजन को संकर्प से सिद्धी का माध्यम बनाया है। 2047 के जब देश आजादिक के सो साल मनाएगा, 2047 विख्षीद भारत का लक्षा हासिल करने के लिए हर राज का, हर राज के लोगों का विकास भी उतना ही जरूरी है। पहले की सरकारों में जब कैबिनेट का गठन होता था, तब इस बात की सबसे ज़्यादा चर्चा होती थी, कि रेल मंत्राले किसको मिलेगा। माना जाता था कि रेल मंत्री जिस राज्ये से हो का, उसी राज्ये में ज़्यादा ट्रेने चलेगी। और उसमें भी होता ये था कि नई ट्रेनों की गोश्णाएं तो कर दी जाती थी, लेकिन पट्री पर बहुत कम ही उतरती थी। इस स्वार्थ भरी सोथ ने रेलिवे काई नहीं देश का बहुत बड़ा नुक्षान किया। देश के लोगों का नुक्षान किया। अब देश किसी राज्ये को पीछे रखने का जोखिम नहीं ले सकता। हमें सबका साथ सबका विकास के वीजन को लेकर आगे बढ़ते रहना होगा। मेरे परिवार जनों, आज मैं रेलिवे के अपने परिश्रमी करमेचारियों से भी एक बात कहूँगा। जब कोई दूसरे शहर या दूर किसी जगर से यात्रा करके आता है, तो उससे सबसे पहले यही पूछा जाता है कि सफर कैसा रहा। वो व्यक्ति सिर्फ अपने सफर का अनुभवी नहीं बताता। वो घर से निकलने से लेकर मंजिल तक पहुँचने के पूरी बात करता है। वो बताता है कि रेलवे स्टेशन कितने बदल गए हैं। वो बताता है कि ट्रेनों का परिचालन कितना व्यवस्तित हो गया है। उसके अनुभवों में टीटी का वहवार, उसके हाथ में कागज की जहर, टैबलेट, सुरक्षा के इंतजाम, खाने की क्वालिटी, सब प्रकार की बाते होती हैं। इसलिए आपको, रेल के हर कर्मचारी को, इस दब ट्रावेल के लिए, यात्रियों को अच्छा अनुभव देने के लिए, लगातार संबेदन सिल रहना होता है। और आजकल, ये बाते जब सुनने को मिलती है, कि इतना अच्छा हुआ, इतना अच्छा हुआ, इतना अच्छा हुआ, तो मन को एक खुशी मिलती है। और इसलिए, मैं ऐसे जो प्रतिबद रेल कर्मचारी हैं, उनकी भी जी जान से बढ़ाई देत करता हूँ। मेरे परिवार जनों, भारतिय रेलवे ने स्वच्छता को लेकर जो नए प्रतिमान गड़े हैं, उसे भी हर देश वासे ने नोटिस किया है। पहले की अपेक्षा, अब हमारे स्टेशन्स, हमारी ट्रेने कहीं जादा साफ रहने लगी है। आप जानते हैं, गांधी जैनती दूर नहीं है। स्वच्छता के प्रती गांधी जी का जो आंगर था, वो भी हम जानते हैं। स्वच्छता के लिए किया गया हर प्रयास, गांधी जी को सच्ची स्रधाजली है। इसी भावना के साथ, अपसे कुछ दिन बाद, एक अक्तुबर को, एक अक्तुबर को सुभे दस बजे, याद रखिए। एक अक्तुबर को सुभे दस बजे, स्वच्छता पर एक बहुत भड़ा आयोजन होने जा रहा है। देश के कोने कोने में हो रहा है, और देश वाच्छों के नित्रुत्म में हो रहा है। मेरा आप से आगर है, बहुत आगर है, आप भी स्वच्छता के इस अभ्यान से जुरूर जुड़े, एक तारीक दस बजे का समय अभी से पक्का कर लीजिए। गांधी जन्ती पर हर देश मासी को खादी और स्वदेशी उत्पादों की खरीद का मंत्र भी दोहराना चाहिए। दो अक्तूबर को गांधी जन्ती हैं, 31 अक्तूबर सदार वल्लभाई पटेल की जन्ती हैं, एक प्रकार से पूरा महना हम प्रयत्त पुर्वक खादी खरीदें, हैंडलूम खरीदें, हैंडी क्राप खरीदें, हमें लोकल के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वोकल होना ही ह साथियों मुझे विश्वास है कि भारतिय रेल और समाज में हर स्टर पर हो रहा बढ़लाव विख्षिद भारत की और एक महत्वकुन कदम साबित होगा मैं एक बार फिर नई बंदे भारत ट्रेनों के लिए देश के लोगों को बहुत बहुत शुपकामनाय देता हूँ बहुत बहुत धन्यवार मानने प्रधान मंत्री जी आपका बहुत बहुत आभार धन्यवार अब मैं आदर्णिय प्रधान मंत्री जी से देश के अलग-अलग राज्यों में संचालित होने वाली नौ बंदे भारत ट्रेनों का हरी जंडी दिखा कर शुभारम करने का आग रही करती हूँ और जैसे कि हम देख रहे हैं माननी प्रधान मंत्री जी ने हरी जंडी दिखाई है राजस्तान, कमिलनार, तेलंगाना, अंधरप्रदेश, करनाठक, बिहार, प्रश्चिन बंगाल सेरल, ओडिशा, जारकंड और गुजरात राज्यों को बंदे भारत एक्स्प्रिस की सौगात मिली है उद्यपूर, जारकंड बंदे भारत एक्स्प्रिस, तिरुन्मेले, बदुराई चन्नाई, हैदरबाद, पैंगलूरू, विजयवाड़ चन्नाई, पतना हावडा, कासरपोर्तिरु अनन्पुरम, राउर केला, भुवनेश्वरपुरी, राची हावडा, जाननगर से जवाड बंदे भारत एक्स्प्रिस इसमें शामिल हैं और हम तब की दर्फ से इस्तमारों को गर्मा फ्रदान करने के लिए माननी दुर्थान मंत्री जी का बहुत बहुत ध्यूश्वाड़ू